jharkhand में पंचायत प्रतिनिधियों की अवधि पूरी हो चुकी है और इस बीच सरकार ने एक अहम फैसला लिया है और कहा जा सकता है कि छः महीने तक इनके कार्यकाल को एक्सटेंड किया गया है। इसके लिए एक समिति भी बनाया गया है। हमारे साथ कई मुखिया के प्रतिनिधि हैं, उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि सरकार के इस फैसले पर ये क्या सोचते हैं। सरकार ने जिस तरह से फैसला लिया है, अब जो समिति बनाने की बात कही गई है, तो इसे आप लोग कैसे देखते
देखिए, मुखिया संघ jharkhand प्रदेश का शुरू से ये मांग रहा है कि ससमय चुनाव हो। अगर चुनाव नहीं होता है तो मध्य प्रदेश के तर्ज पे यहाँ पे प्रशासकीय समिति का गठन किया जाए। चूँकि हम मुखिया हैं और पंचायत में हम लोग शुरू से कार्य करते आए हैं और सरकार से हमारा ये डिमांड था। आज पीछे बीते चार माह से हम लोग इस मांग को मांग रहे हैं और उसके बाद हमने महामहिम राज्यपाल, महा माननीय मुख्यमंत्री, माननीय ग्रामीण विकास मंत्री सबको पत्र के माध्यम से ये अपनी मांग रखी थी कि अगर चुनाव ससमय नहीं होता है तो जो पंचायत सचिवालय की भूमिका है, पंचायत सचिवालय प्रतिदिन खुलना चाहिए और गांव की जो आम जनता है, jharkhand की जो आम जनता है, उसको सारे सरकारी योजनाओं का लाभ, जानकारी पंचायत सचिवालय से मिले। तो सरकार को हम लोग अपने और मुखिया संघ की ओर से तहे दिल से धन्यवाद देते हैं कि उन्होंने जो प्रशासकीय समिति का गठन कर जब तक चुनाव ना हो उस दिन तक मुखिया जी लोगों को उसमें अध्यक्ष बनाया है और जिस प्रकार हम लोग पूर्व में काम करते आए हैं पंचायतों में, उस प्रकार हम लोग आगे भी अपने पंचायत का विकास करते रहेंगे और jharkhand का नाम राज्य नहीं, मतलब पंचायत का नाम राज्य नहीं, देश में भी रोशन करने का काम करेंगे।
हैं? आप लोग सिर्फ इस बात से खुश हैं कि ये एक्सटेंड कर दिया गया, चूँकि जो लोग जीते हैं उन्हें ही छः महीना और मौका दिया जाएगा, लेकिन आप लोग क्या मांग कर रहे हैं कि फिर से चुनाव जल्द से जल्द?
देखिए, राज्य चुनाव आयोग का पद अभी खाली है और जब तक राज्य चुनाव आयुक्त का पद नहीं भरा जाता है तब तक चुनाव jharkhand में संभव नहीं है। तो सरकार जितनी जल्दी राज्य राज्य चुनाव आयुक्त का पद की जो खाली पद है उनको भरे और उसके बाद चुनाव में जाए। हम लोग चुनाव में जाने के लिए तैयार हैं। हम लोग इस चीज़ के लिए ये नहीं कर रहे थे कि हमें पावर मिले, क्योंकि हम गाँव के हैं और हम गाँव से चुन के आए हैं। तो अगर पदाधिकारियों के पास ये पावर जाता तो jharkhand की आम जनता को कितनी परेशानी होती। जो काम आज उनका पंचायत में हो रहा है, प्रखंड और जिला का उनको चक्कर लगाना पड़ता किसी भी काम के लिए। और पंचायत सचिवालय में चूंकि हम लोग मुखिया रहे, हमारा कोई टाइम टेबल नहीं है। सुबह छः बजे भी वो हमारे घर में आते हैं, जाति आवासीय आधार कार्ड का साइन के लिए हम लोग साइन करते हैं। सुबह नहीं अगर हो पाता है तो शाम को करते हैं, लेकिन पदाधिकारियों को का चक्कर इनको लगाना पड़ता। आज आप जान रहे हैं कि jharkhand में पंचायत सचिवों की संख्या आधे से भी कम है। एक पंचायत को, एक पंचायत सचिव को दो पंचायत, तीन पंचायत का पदभार दिया गया है। और jharkhand में ऐसे कितने लोग हैं जो प्रखंड विकास पदाधिकारी के पास जाके अपनी बातों को रख सकते हैं या जिला पदाधिकारी के पास जाके बातों को रख सकते हैं। हम पंचायत प्रतिनिधि उन्हीं के बीच से चुन के आए हैं, तो वो सारी बातें हम लोगों के पास रख सकते हैं। और हम लोग पूर्व में भी काम करते आए हैं, हमारे पास पाँच वर्ष का अनुभव है। कई कई यहाँ मुखिया जी हैं जो जिन्हें दस वर्ष का अनुभव है। तो हम लोगों की मानदेय क्या है? एक हज़ार रुपये। एक हज़ार रुपये में हम लोग समाज सेवा करते आए। अभी हमने सरकार को लिखा भी था कि हम लोग चूँकि समाज सेवा के भाव से हम लोग चुन के आए हैं और हम लोग आगे भी समाज सेवा करते रहेंगे, तो जब तक चुनाव नहीं नहीं होता है, सरकार का ये जो योजना है ये राज्य हित में, आम जनता के हित में है और मुखिया संघ इसका तहे दिल से धन्यवाद कर देता है।
कहाँ से?
हजारीबाग के जिला अध्यक्ष है।
हजारीबाग जिला अध्यक्ष, मुखिया संघ के जिला अध्यक्ष।
अच्छा, जिला अध्यक्ष। सरकार ने जो फैसला लिया है उसलिए उससे खुश हैं कि आप लोग चाहते हैं कि जल्द से जल्द चुनाव हो जाए? अब लगता है कि छः महीना नहीं होगा।
नहीं देखिए देखिए सरकार का जो फैसला है वो हमारे लिए बहुत ही अच्छा, हमारे लिए ही नहीं, हमारी गाँव की आम जनता के लिए, jharkhand की आम जनता के लिए बहुत अच्छा हुआ कि वो हमारे तक ही सीमित रह गया कि आज पाँच साल चाहे दस साल से जो हम लोग काम उन लोग के लिए करते आ रहे हैं कि उन लोग को उतना दूर प्रखंड नहीं जाना पड़ रहा है, पंचायत में ही सारा काम कर रहे हैं। बूढ़े बूढ़े लोग हैं, विधवा हैं, ये हैं, उतना दूर नहीं जा पाती हैं उन लोग, तो सारा काम हमारे थ्रू ही उनका होता है। तो वो उनके लिए, उनके हित के लिए ये सरकार जो फैसला ली है ये बहुत ही अच्छा फैसला है। जब तक election नहीं होता है, election की तैयारी हो जाएगी, हम लोग उसके लिए तैयार हैं। election के लिए हम लोग हर तरह से तैयार हैं, लेकिन हमारी जनता को तकलीफ ना हो, उसका जो सरकार ये निर्णय ली है उसके, उससे हम लोग पूरे jharkhand के मुखिया लोग और जनप्रतिनिधि लोग उससे खुश हैं।
आप लोग यहाँ पर जो जुटे थे ये किस बात को लेकर जुटे थे, क्योंकि कल ही से ये बैठक चल रही है?
क्योंकि हम jharkhand सरकार के ग्रामीण विकास मंत्री जी को, माननीय मुख्यमंत्री जी को jharkhand प्रदेश मुखिया संघ की ओर से धन्यवाद देना चाहता हूँ कि उन्होंने महात्मा गांधी का जो सपना था, जो jharkhand में दम तोड़ने वाला था, उन्हें जिंदा किया है, इसलिए धन्यवाद के पात्र हैं। और महात्मा गांधी जी ने कहा था कि जब तक गांव में सरकार नहीं बनेगी तब तक दिल्ली का काम गांव में नहीं हो पाता है। और यह दस वर्षों से बेहतर तरीके से चल रहा था। इसका उदाहरण है आज गांव में जो खुले शौच मुक्त हुआ है वो ग्राम पंचायत का देन है। और जो jharkhand सरकार निर्णय लिया है यह समिति बना करके छः माह तक कार्य करेंगे बेहतर तरीके से हमारे सभी मुखिया जी, और बेहतर तरीके से jharkhand सरकार ने जो विश्वास किया है उस विश्वास पर खरा उतरेंगे और बेहतर तरीके से गांव का विकास करेंगे और आम जनता का हम लोग दिल जीतेंगे और यह साबित करेंगे कि गांव की सरकार से बेहतर दिल्ली और राज्य की सरकार गांव में काम नहीं कर सकती है।
तो बिल्कुल देखिए, सरकार ने जो निर्णय लिया है उससे ये काफ़ी खुश हैं और ये इस वक्त jharkhand के पुराने विधानसभा के सभागार में जुटे हैं। हम चाहेंगे कि कैमरे के जरिए आपको दिखाएं कि पूरे राज्य से तमाम प्रतिनिधि यहाँ पर जुटे हैं। कल से ही यहाँ पर बैठक चल रही है और कल जिस तरह से सरकार ने फैसला लिया है उस फैसले से ये खुश हैं, क्योंकि छः महीने तक इन्हें एक्सटेंशन मिला है और कहा जा सकता है कि ये भी लगभग साफ हो गया कि कोरोना संक्रमण के कारण अब छः महीने तक चुनाव नहीं हो पाएंगे, लेकिन छः महीने तक इन्हें अधिकार मिलेगा। जिस तरह से समिति बनाने की बात कही गई है उस समिति के तहत अपने अपने स्तर पर अपने अपने इलाके में ये विकास के कार्य करते रहेंगे। अपने सहयोगी विवेक के साथ सनी सारद, the Followup, ranchi.
एक स्कूल जो देती है बेहतर शिक्षा और बच्चों के संपूर्ण विकास का वादा। Vivekananda Vidya Mandir school, sector two, Dhurwa, Ranchi.